नमस्ते। स्वयं से साक्षात्कार में मैं दर्शक गणों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। हमारे आज की कड़ी का शीर्षक है ह्रदय है भूमा अखंड। पिछली कड़ी में हमने देखा था कि ये मैं कैसे, मैं इज यूनिवर्सल, मैं इज इंडिविजुअल, मैं इज द Absolute, और इस मैं में फिर जगत की सृष्टि कहां से आती है। तो हमने पिछली बार देखा कि ये मन ही जगत की उपज का कारण है और मन ही जगत की लय का कारण है। अब हृदय एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हमारे शरीर का एक ऑर्गन हम समझते हैं। तो ये जो हृदय ऑर्गन है जिसको हार्ट बोलते हैं, वो शरीर की फंक्शनिंग के लिए एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ऑर्गन है। और एक्चुअली जो तात्विक दृष्टि से, स्पिरिचुअल एंगल से जो हृदय है वो सर्वव्यापी है, वो भूमा अखंड है, वो Absolute है, इनडिविजिबल है, इन्फिनिट है। वो कैसे है, आइए सुनते हैं प्रज्ञानपुरुष श्रीश्रीबाबाठाकुर को।
देखो, जितना शब्द है, इस शब्द का एक केंद्र है, वो केंद्र है हृदय। हृदय सर्व विद्यानाम एकायनमेव। जितना भी विद्या है, विद्या का मतलब होता है ज्ञान का जितना प्रकार भेद होता है और उसको प्रकार भेद का प्रकाश जितना भी होता है, सबको केंद्र होता है हृदय। हृदय का मतलब जो कुछ खो जाता है उसको पूरा कर देते हैं, पूर्ण कर देते हैं क्या हृदय। हमारी शरीर रिसेट करने से हार्ट मिलता है, लेकिन हृदय संस्कृत में होता है क्या, द Absolute. उसका एक सेंटर होता है हमारी eye. Eye is the centre, eye is the boundary. एक सर्कल होता है आई का, उसको कहता है centre is everywhere but circumference no है। आई का कोई लिमिटेशन नहीं है। बचपन से जितना भी आई का अनुभूति हुआ सब कोई रिमेम्बर करने से क्या मालूम होगा। बचपन से कितना वृत्ति छोटे जब से अभी तक ये सब इकट्ठा मन में लेने से क्या होगा, पागल बन जाएगा आदमी। लेकिन आई अनटच्ड, उसको कोई नुकसान नहीं हुआ, उसको कोई चेंज नहीं हुआ, वो बराबर जैसी था इसी रह गया। तो ये वार्ता, ये जो मैसेज है, ये message for one and all, क्योंकि हम भूल गया हुआ है हमारी असली स्वरूप साथ में है, लेकिन हम भूल गया। ये भूल को हम हटा हटाना चाहिए। तब क्या होगा? हमारी मुक्ति, शांति, आनंद पूरा हो मिल जाएगा। लेकिन दूसरा कोई चीज से मिलेगा नहीं, कोई चीज से नहीं, कोई सामान से नहीं, व्यक्ति से नहीं, कर्म से नहीं, कुछ नहीं। माया का कोई सब्स्टिट्यूट नहीं हो सकता है, उसको कोई चेंज नहीं कर सकता है।
प्रज्ञान पुरुष कहते हैं जितने भी शब्द हैं उनका एक केंद्र है, वह है हृदय। हृदय सर्व विद्यानाम एकानमेव। जितनी भी विद्या है, विद्या का अर्थ ज्ञान। यह ज्ञान असंख्य प्रकार के भेदों में प्रकाशित होता है। यह जितना प्रकाश है उसका एक केंद्र है, वह है हृदय। अब जितना प्रकाश जगत का है वो एक उसका केंद्र है हृदय। इसके बारे में प्रज्ञान पुरुष की कुछ वाणी का अनुसरण हम करेंगे, फॉलो करेंगे। कह रहे हैं तुम लोग जिसके पास भी जाओ, जिस मठ या मंदिर में जाओ, कहीं कुछ नहीं है। अपने अंदर आविष्कार न कर पाने से कहीं कुछ नहीं मिलेगा। क्लियर है हमारे को। आगे कहते हैं तुम्हारा स्वर्ग बाहर नहीं है, नरक बाहर नहीं है, देवलोक बाहर नहीं, ईश्वर लोक भी बाहर नहीं, सब कुछ अपने ही अंदर है। क्या आश्चर्य की बात है कि हम बाहर ढूंढते फिरते हैं। आगे कहते हैं निज बोध के अंदर है सब मठ, मंदिर, तीर्थ, देवता, महात्मा और आत्मगुरु। अपने अंदर न देखकर बाहर दौड़ भाग करने से देह और मन का विकार होता है। हम धर्म के नाम पर जो दौड़ भाग करते हैं ना, कह रहे हैं उससे देह और मन का विकार होता है। अगर हम अपने अंदर झांकेंगे तो सबसे पहले अपने मन, बुद्धि, अहंकार का शोधन करेंगे, उसको परिष्कृत करेंगे, रिफाइंड करेंगे। स्कूलिंग होती है ये मन, बुद्धि, अहंकार की। स्कूलिंग से मन, बुद्धि, अहंकार मार्जित हो जाते हैं और मार्जित मन, बुद्धि, अहंकार में ये जो विकार उत्पन्न होते हैं, कॉन्ट्राडिक्टरी सिचुएशंस, हर एक्शन का एक रिएक्शन उत्पन्न होता है, प्रतिक्रियाएं आती हैं, वो नहीं होती हैं जब वो मार्जित हो जाते हैं। तो कह रहे हैं कि बाहर घूमने की वजह से, दौड़ा भागी की वजह से, इस चंचलता की वजह से विकार आते हैं। आगे कहते हैं जो गुरु या इष्ट के लिए तुम लोग तपस्या कर रहे हो, जिसको पाना चाह रहे हो, वे तो तुम्हारे स्वरूप ही हैं। यह जब तक आविष्कार न कर पाओगे तब तक तुम अंधकार में ही रहोगे।
एक जगह कह रहे हैं कि जब हम राम का भजन करते हैं, कृष्ण का भजन करते हैं, किसी भी अपने गुरु या इष्ट का, किसी भी अपने आराध्य देवता का भजन करते हैं, जीसस का, अल्लाह का, किसी का भी भजन करते हैं, उस वक़्त हम अपने ही बड़े बृहत स्वरूप को वो मानकर, राम मानकर, कृष्ण मानकर, अल्लाह मानकर भजन कर रहे हैं। ये दृष्टि आ जाती है आत्मस्वरूप में प्रतिष्ठित इंसान की। अब इस दृष्टि से वो जब एक्सप्लेन करते हैं तो कहते हैं कि अल्लाह भजन कर कौन रहा है? मैं। और करते हुए उसको जो एक्सपीरियंसेस आ रहे हैं वो किसको आ रहे हैं? फिर मैं बोलूंगा जवाब में मैं। फिर इस एक्सपीरियंस से जो आनंदानुभूति हो रही है, कभी अगर आपने ये कवालियाँ सुनी होंगी तो कवालियों में जो अल्लाह की इबादत होती है उस इबादत में एक इलेक्ट्रिकल एटमॉस्फेयर तैयार हो जाता है। The entire place gets electrically charged. जो भी इंसान वहाँ बैठा होता है उसके अंदर तरंगें दौड़ने लगती हैं। ये सारी चीज़ें हैं और कुछ नहीं। जितने करीब मन हमारे अपने आत्मस्वरूप के जाता है, क्योंकि वो आनंद स्वरूप है, आनंद से परिपूर्ण है, तो आनंद के जितने करीब जाएगा तो मन को भी आनंद का एक्सपीरियंस होने लगेगा। लेकिन मन ये भूल गया है कि आनंद और वो एक हैं। तो आनंद की तरफ मन जब दौड़ता है इन भजनों वगैरह के माध्यम से, तो मन को एक एक्सपीरियंस होता है। वो एक्सपीरियंस किसको होता है? अगेन मैं, मैं नहीं तो वो एक्सपीरियंस नहीं। तो एक्सपीरियंस जो कोई कर रहा है, जिस भी नाम से कर रहा है, वो अपने ही हायर सेल्फ को भज रहा है अलग-अलग नाम से। That's all, nothing else. आगे कहते हैं, मनुष्य की बाहरी पूजा जो होती है, मूर्ति, घट या प्रतीक अवलंबन करके हम कोई भी एक, एक समथिंग ग्रॉस, एक विजिबल कुछ रखते हैं, उसको मूर्ति बोलिए, घट बोलिए, कोई प्रतीक बोलिए, एक इंसिग्निया, एक कोई डिजाइन, किसी प्रतीक को रख के हम अपनी पूजा या अर्चना करते हैं। उसी का जिक्र हो रहा है। तो कहते हैं बाहरी पूजा जो होती है मूर्ति, घट या प्रतीक अवलंबन से है, वास्तव में निज बोध से निज की ही पूजा, मगर भेद ज्ञान से। With a sense of difference कि ये जो प्रतीक है, ये जो मूर्ति है, ये मेरे आराध्य हैं, मुझे यहां तक पहुंचना है। ये एक भेद ज्ञान होता है, एक सेंस ऑफ डिफरेंस रख के ये पूजा शुरू होती है। ये मैं ही अपने हायर सेल्फ की पूजा कर रहा हूं जिसको भूल गया हूं, या हायर सेल्फ की इबादत कर रहा हूं या मनन कर रहा हूं, ये भी एक भेद ज्ञान है अपने ही अंदर। और मैं ही हूं वही, इसमें कोई भेद नहीं है, मैं तो हूं ही, खत्म हो गई बात। लेकिन हम लोग इस ज्ञान में प्रतिष्ठित नहीं हैं, इसलिए हम लोगों को अलग-अलग सपोर्ट लेके आगे बढ़ना पड़ता है। असल में है सपोर्टलेस, ढूंढ रहे हैं कोई ना कोई सपोर्ट आगे बढ़ने के लिए।
तो कहते हैं जब यही स्वज्ञान में होगा तभी जाकर आत्मबोध सिद्ध होगा। भेद ज्ञान से पूजा नहीं, स्वज्ञान में पूजा, स्वयं के ज्ञान में स्वयं की पूजा, स्वयं के द्वारा स्वयं के अंदर, ये स्वज्ञान की पूजा हो गई। आगे कहते हैं, आए थे अकेले, अपनी ही इच्छा से दो तीन पांच बने हो, फिर अशांति की अग्नि में जल जल कर शांति की आशा से मंदिर मस्जिद तीर्थों की ओर दौड़ रहे हो। मंदिर की पाषाण मूर्ति के पास से कुछ नहीं मिलेगा। कोई मेरा नहीं है, कोई मेरा नहीं था, होगा भी नहीं। मैं नित्य काल का अकेला, मैं हमेशा ही अकेला, मेरा कोई नहीं, न मैं किसी का, मेरा कोई कभी होगा भी नहीं। यही अद्वैत भावना ही शांति का एकमात्र पथ है। देखिए, अगर मंत्र बोल के कोई चीज हम उच्चारण करना चाहते हैं तो देखिए किस किस्म से बिना कहे हम लोगों को मंत्र मिल रहे हैं। ये बारंबार इस चीज का अध्ययन करेंगे। मैं शुद्ध बुद्ध मुक्त नित्य अजर अमर अपाप विद्ध सच्चित आनंद स्वरूप केवलम, ये सब अखंड मंत्र हैं, पक्का मैं के मंत्र हैं। आगे कहते हैं, हृदय का अर्थ है वह जो हृत वस्तु को वापस कर दे अथवा पूरा कर दे। बायोलॉजिकली डाइसेक्ट करें तो शरीर का तो एक हृदय ऑर्गन है, परंतु संस्कृत में इसका अर्थ है Absolute, अखंड भूमा। हृदय है भूमा अखंड, यह है तात्विक अर्थ। एक बायोलॉजिकल ऑर्गन जो है वो भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है बॉडी के लिए, लेकिन ये हृदय जो है ये कह रहे हैं सर्व विद्यानाम एकानमेव। आगे बढ़ें, इस Absolute का जो सेंटर है वह है आई, वह है मैं। यह आई ही सेंटर है और यह आई ही बाउंड्री है। आई एक ऐसा सर्कल है जिसका सेंटर है सर्वत्र और सरकमफ्रेंस है नोवेयर। ये बड़ी एक इंटरेस्टिंग चीज कहते हैं, कह रहे हैं अगर एक इन्फिनिटी का सर्कल ड्रॉ करें, वो ड्रॉ तो हो नहीं पाएगा because the diameter is infinite, लेकिन ऐसे सर्कल में सेंटर is everywhere, जहां से भी आप पकड़ लीजिए उसको सेंटर मान सकते हैं क्योंकि उसका सरकमफ्रेंस है ही नहीं। So in the house of absolute, ये सिर्फ सोचने के खातिर हाउस ऑफ Absolute बोल रहे हैं, Absolute is all pervading, उसमें कोई हाउस नहीं हो सकता, लेकिन in that all pervading state of absolute the centre is everywhere because the absolute is there everywhere. So everywhere there is a centre.
आई की कोई लिमिटेशन नहीं है, Absolute की कोई लिमिटेशन नहीं है। देखिए बचपन से अब इसको ले आए एक लाइफ के अंदर, एग्जाम्पल के तौर पे आसान होता है समझने के लिए। कह रहे हैं देखिए बचपन से जितना कुछ भी एक्सपीरियंस हुआ, अनुभूति हुई, उन सबको इकट्ठा कर अगर मन में रख दिया जाए तो मन पागल हो जाएगा। मन अपनी स्थिति में Absolute को कभी पा नहीं सकता है। Absolute के अंदर जो कुछ है वो अगर मन पाने की कोशिश करेगा तो मन पागल हो जाएगा या Absolute के अंदर विलीन हो जाएगा। अपना अलग अस्तित्व बना के रखने की कोशिश करेगा उतना सारा ज्ञान को धारण करके तो पागल हो जाएगा, और अगर अपने आप को विलीन कर देगा तो क्या बात, तो फिर मन अमन हो गया, अपने पक्का मैं में स्थित हो गया। परंतु आई मन पागल हो जाएगा, लेकिन मैं अनटच्ड रहा और है भी, उसमें कोई चेंज नहीं आया। मैं जैसा है वैसा ही था और रहेगा हमेशा के लिए। एक संज्ञा दी है बाबा ठाकुर ने, all divine for all time as it is. सब कुछ डिवाइन है हमेशा के लिए। इसी को एक्सप्लेन करके बोल रहे हैं कि आई अनटच्ड है और मन जो है वो पागल हो जाएगा इतनी सारी चीजों को धारण करने के प्रयास में। आगे कहते हैं this message is for one and all without any distinction. समस्त ब्रह्मांड में जितने जीव हैं सबके लिए मैसेज है, कोई डिस्टिंक्शन नहीं है। व्हाटसोएवर, हम भूल गए हैं अपने असली स्वरूप को जो हमेशा साथ में ही था और रहेगा भी, है भी, था भी, रहेगा भी। भूला स्वरूप याद आ जाने से क्या होगा? हमारी मुक्ति, शांति, आनंद पूर्ण रूप से उजागर हो जाएगा, लेकिन दूसरे किसी भी चीज के पाने से नहीं होगा ये काम। कोई व्यक्ति, कोई सम्मान, कुछ भी, क्योंकि मैं का कोई सब्स्टिट्यूट नहीं होता। हमारा समय समाप्त हो चला है। हम ह्रदय है भूमा अखंड, ये कड़ी यहीं समाप्त करते हैं और अगली कड़ी में हमारी फिर से भेंट होगी।